जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी का स्वागत है मेरे hema ke vrat katha upay channel में। दर्शकों, आज की इस वीडियो में हम आपको होलिका की राख से करें ये उपाय, माँ लक्ष्मी होंगी प्रसन्न, और साथ ही बताएंगे आपको कोख बंधन खोलने का उपाय। जिस भी बहन की संतान नहीं हो रही है, निसंतानों को भी संतान हो जाती है इस उपाय से। साथ ही आपको माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का उपाय बताएंगे, धन प्राप्ति का उपाय बताएंगे, घर में पैसे की तंगी को दूर करने के लिए, बरकत बढ़ाने के लिए आपको क्या करना है। चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस करें मेरी इसी तरह की उपाय और कथा की वीडियो प्राप्त करने के लिए। होलिका दहन वाले दिन आपको सबसे पहले तो होली माता की पूजा करनी है सुबह, और शाम के समय जब होलिका दहन हो जाती है उसके बाद शाम को तो वो गर्म रहेगी, तो आपको सुबह सुबह जा कर के होली की राख लेकर आनी है। और आपको क्या करना है, होली की जब होलिका की दहन की राख ठंडी हो जाए, ठंडी पड़ जाए, और उसी समय आपको जाना है, राख को घर में लाकर कुछ उपाय किए जाते हैं जिससे आपके घर की सुख समृद्धि बढ़ जाती है। अब क्या करना है आपको, होली की राख आप लेकर के आएंगे। होली की राख को एक लाल कपड़े में बांधकर और उसके साथ सात सफ़ेद कौड़ी, सफ़ेद कौड़ी पूजा की दुकान से मिल जाती हैं, लेकर अपने घर की तिजोरी या फिर धन के स्थान पर रख दें। ऐसा करने से आपके घर में कभी पैसों की कमी नहीं होगी और माँ लक्ष्मी प्रसन्न होंगी, धन की बरकत होगी, लगातार आपके काम में बरकत होती चली जाएगी। ये उपाय आपको करना है। सुबह होली माता की पूजा करें और दूसरे दिन जब होली की राख ठंडी हो जाए तो वहाँ से थोड़ी सी राख ला करके आप लाल कपड़े में बांधकर सफ़ेद कौड़ी के साथ रख दें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और धन में बरकत भी होती है। दूसरा उपाय क्या करना है आपको, कोख बंधन खोलने का उपाय। कोख अगर किसी की बंधी हुई है तो उसके संतान नहीं होती है, तो आपको क्या करना है, एक जटा वाला नारियल ले लेना है और जटा वाले नारियल से जो उसकी जटा होती है उसको सात जगह एक कलावे में बांध लेना है। अलग अलग बांधना है, सात सात अलग अलग गड्डी बना लें उसकी और कलावा उस पर लपेट देना है और उस पर पांच पांच काले टीके लगा देने हैं। जो काला काजल आता है उससे आप लगा दीजिए और थोड़ा थोड़ा सा आपको गुड़ रखना है, ठीक है। इन सभी को एक कपड़े में बांध दीजिए, किसी लाल कपड़े में आपको बांध लेना है। और इनको सबसे पहले तो आप काला कपड़ा भी ले सकते हैं, नीला कपड़ा भी ले सकते हैं, लाल कपड़ा भी ले सकते हैं। अगर काला मिल जाता तो और अच्छी बात है। इसके बाद उसमें कुछ नहीं डालना है आपको। जिस भी बहन की कोख बंधी हुई है उसके ऊपर से आपको ग्यारह बार उसारना है और उसके बाद उस जो वहाँ बहन वो सोती है, जिस भी माता बहन जिसके भी संतान नहीं हो रही है, उसकी जो सोती है उसके खाट या बेड जो भी है उस पर से सात बार उछाल लेना है और पूरे घर में घुमा लाना है। और घर में घुमा करके जब holika dahan हो रही हो उस टाइम पर उसको ले जा कर के दहन कर देना है, यानी कि holika dahan में डाल देना है। उससे क्या होगा, आपके किया कराया टोने टोटके जो भी होंगे कोख बंधन से आपको मुक्ति मिलेगी और संतान की प्राप्ति होगी।